दोस्तों, घर और किचन के कुछ काम जो हैं, कुछ टिप्स एंड tricks के साथ करें तो इससे क्या होता है कि हमारे टाइम और पैसे सब कुछ बचते हैं और साथ में मेहनत भी बचती है। तो चलिए फिर कुछ ऐसे ही टिप्स एंड tricks के साथ हाजिर हूँ जिससे कि आपका टाइम, पैसा और समय सब कुछ बचेगा। तो फ्रेंड्स, चैनल पर नए आए हैं तो ज्वाइन कर लीजिएगा, ऐसे ही अच्छे अच्छे टिप्स एंड tricks मैं लाती रहती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं, हो सके तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं।
दोस्तों हमारी आज की जो पहली टिप्स है वो है इस तरीके से देखिए। अक्सर क्या होता है दोस्तों, हम लोग खाना बनाते हैं तो थोड़ा बहुत चावल जो है बच ही जाता है। ऐसा नहीं कि हम लोग रोज़ के रोज़ नाप के ही बनाते हैं, तो कभी क्या क्या होता है थोड़ा बहुत बच जाता है, कभी कभार कम ज़्यादा खाने से। तो फ्रेंड बच जाने के बाद क्या होता है, ये बच जाने के बाद होता है कि इसे कोई खाना पसंद नहीं करते, क्योंकि चावल जो है गरम गरम ही अच्छा लगता है खाने में और ठंडी होने के बाद बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो क्यों ना फिर से इसे गर्म कर दिया जाए तो फिर से ये खाने लायक हो जाता है एकदम ताज़े और फ्रेश। तो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि बचे हुए चावल को जो है आप किस तरीके से जो है गर्म कर सकते हो। तो इसे गर्म करने के लिए बहुत ही इजी तरीका है। अगर आपके पास ओवन है तो आप तो ओवन में कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिनके पास ओवन नहीं है उनके लिए ये तरीका बहुत ही अच्छा है, बेस्ट है। तो क्या होता है दोस्तों, अगर आप cooker में करोगे तो cooker में क्या होगा कि अगर पानी डाल के करोगे तो उसका गर्म तो हो जाएगा लेकिन खाने में टेस्ट नहीं आएगा वो चावल में, और डायरेक्टली करोगे तो ये जल जाएगा। तो चलिए मैं आपके साथ बहुत ही अच्छी सी टिप्स शेयर कर रही हूँ जिससे कि आपका खाना बिल्कुल भी जलेगा नहीं और खाने में भी एकदम बिल्कुल ताज़े और फ्रेश लगेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने एक टिफ़िन ले लिया है। आप टिफ़िन में क्या कीजिए, इस तरीके से जो है चावल को भर लीजिए। तो आपके पास जितना चावल है उस हिसाब से बड़े छोटे टिफ़िन जो है ले सकते हैं। तो चलिए दिखाती हूँ आप लोग को
हमें क्या करना है। इस तरीके से जितना बड़ा आपका बर्तन है गर्म करने के लिए उतने बड़े पतीले लीजिए। उसमें क्या करना है, पानी को पूरा बॉयल करना, अच्छे से खौलाना है और फिर जो है उसमें इस टिफ़िन को डाल दीजिए, चावल वाले टिफ़िन को। इसे पाँच मिनट तक ऐसे ही खौलाते रहिए पानी में और फिर देखिएगा इसे आप ओपन कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं, इसे पाँच मिनट तक के लिए इसे ऐसे ही खौलने देते हैं। एंड then देखिए अब पाँच मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स। तो आप क्या करते हैं, ये क्योंकि ये डब्बा जो है गर्म है तो इसे ध्यान से निकालना है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हाथ जल जाएगा डायरेक्टली निकालेंगे तो। तो चलिए अब मैंने इसे निकाल लिया है। अब थोड़ी देर के लिए ठंडा होने दें ताकि हम टिफ़िन खोल सकें। और अब देखिए फाइनली ये जो चावल है बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है, एकदम से ताज़े और फ्रेश खाने लायक। तो कैसा लगा ये टिप्स एंड tricks आप लोग ज़रूर बताइएगा। तो हमारी आज की जो अगली टिप्स है वो है इस तरीके से मैचिस से रिलेटेड। दोस्तों माचिस का यूज़ तो आजकल कम हो गया, लेकिन फिर भी हम लोग डेली यूज़ में लाती हैं, खासकर पूजा के टाइम में, क्योंकि पूजा
रूप में तो हमें माचिस का ही यूज करना पड़ता है। तो दोस्तों होता क्या है कि जब भी हम लोग माचिस लेते हैं उस टाइम शायद हमारा हाथ हमारा हाथ गीला हो, तो क्या होता है कि गलत तरीके से अगर आपने खोल दिया, इस तरीके से खोल दिया माचिस, तो जो है हमारे हाथों की जो पानी है वो जो है माचिस में फट जल्दी जल्दी के चक्कर में लग जाती है, तो बड़ा ही दिक्कत होता है, फिर वो जलती नहीं है। इस तरीके से जो है माचिस की तीलियाँ भी बर्बाद होती है होती है ना। तो इसके लिए बहुत ही छोटी सी टिप्स एंड tricks कर लीजिए, आपका काम जो है ईजी हो जाएगा और आपके माचिस की तिलियाँ भी बर्बाद नहीं होगी। तो देखिए दोस्तों, या आपको क्या करना है, जिस जैसे देखिए इधर मसाला है तो हमें इस तरीके से जो गीले हाथों से जो है मा, माचिस को नहीं निकालना है, ठीक है। तो इधर पे आप क्या कीजिए, क्रॉस का निशान लगा दीजिए ताकि इधर नो का हो जाए <clears throat> और इधर क्या कीजिए, गुड का कर दीजिए, इस तरीके से कर दीजिए। आप अपने हिसाब से किसी भी तरीके का मार्क जो है आप लगा सकते हो अपने कोड वर्ड के हिसाब से। तो इससे क्या होगा दोस्तों कि हम लोग थोड़ा सा माचिस देख लेंगे तो हमें समझ में आ जाएगा कि हमें किस तरीके से खोलना है। तो फटाफट से इस तरीके से खोलेंगे और हमारा काम जो है ईजी और आसान दोनों हो जाएगा, है ना, कमाल का आइडिया। तो फ्रेंड्स कैसा लगा ये टिप्स एंड tricks आप लोग जरूर बताइएगा। आई होप कि टिप्स आप लोग को अच्छा लगा होगा, यूजफुल लगा होगा। दोस्तों हमारी आज की जो अगली टिप्स है वो है इस तरीके से देखिए, अगर डब्बे खाली हो जाते हैं तो हम लोग इसे फेंक के नहीं यूज कर, फेंकते नहीं, ऐसे यूज में लाते हैं, क्योंकि ये जो डब्बे होते हैं बड़े ही अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे होते हैं। ये देखिए हमारे पास भी ये जो डब्बे हैं अभी अभी ख़त्म हुआ है। तो इसका हमें क्या करना है दोस्तों, इसे साफ़ कर लेंगे अच्छी तरीके से। और होता क्या है कि ये जो स्टिकर्स हैं ये जल्दी छूटते नहीं हैं, ये देखिए बिल्कुल भी जल्दी और आसानी से छूटते नहीं हैं। देखिए इस तरीके से फट जाते हैं। तो इसे छुड़ाने के लिए हमें क्या करना दोस्तों, बहुत ही इजी सा टिप्स है। ये देखिए और भी डब्बे हमारे पास खाली पड़े हैं, उसको सबको हमें छुड़ाना है। तो ये देखिए इस तरीके से छुड़ाना है। तो चलिए मैं आपको टिप्स एंड tricks बताती हूँ कि क्या करना है हमें। तो देखिए यहाँ पे मैंने ले लिया एक बास्केट और इसे हम इसमें डालेंगे हम जो है गर्म पानी। तो गर्म पानी से क्या होगा कि ये जो स्टिकर्स हैं सॉफ्ट पड़ जाएंगे, अब बहुत ही ईजी तरीके से ये छूट जाएगा। इसे क्या करना है, दो तीन मिनट के लिए आप इसमें से डिप कर दीजिए और इसमें थोड़ा सा सर्फ वगैरह डाल दीजिए ताकि इसमें जो है चिकनाहट वगैरह साफ सब सभी चीज़ें जो साफ़ हो जाए। तो अभी यहाँ पे मेरे पास सर्फ नहीं, ये लिक्विड है तो मैं इसी का यूज कर रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से हमें डाल देना है। आप इसे घोल दीजिए और इसे अंदर से भी साफ़ करना है ना, ये भी अंदर से भी गंदा है, तो इसे इस तरीके से आ, खोल के इसे इस तरीके से डिप करके आप इसे छोड़ दीजिए। बस पाँच मिनट के लिए छोड़ेंगे, फिर देखिए आपका काम बहुत ही ईजी हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरीके से हमें इसे डिप करके छोड़ देना है।
तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं, अब पाँच मिनट हो गया, आप देखते हैं क्या हालत है इसकी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब देखिए बिल्कुल कुछ भी करना नहीं पड़ रहा, अपने आप से जो है इसके आ, आ, क्या बोलते हैं, इसके स्टिकर्स जो हैं अपने आप से छूट रहे हैं। तो है ना ये कमाल का आइडिया, कुछ भी ज़्यादा जोर लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, आराम से छूट जाते हैं। तो इसे बस थोड़ी देर के लिए आप गर्म पानी में छोड़ दीजिए एंड देखिए कितने अच्छे से ये साफ़ हो जाता है। ये देखिए अभी इधर फूला नहीं है, देखिए। तो चलिए मैं आपको सारा साफ़ करके दिखा देती हूँ।
तो ये जो होते हैं बॉटल, इसे क्या करना, अब इसे फटाफट से छुड़ा लेना है। तो छुड़ाने के लिए आप चाकू की मदद ले सकते हो या फिर स्क्रबर की मदद ले सकते हो, क्योंकि अगर सिर्फ हाथ से करेंगे तो थोड़ा थोड़ा टाइम लग सकता है। अब देखिए फाइनली ये कितना अच्छे से क्लीन हो गया। तो आई होप कि टिप्स एंड tricks आप लोग को अच्छा लगा, यूजफुल लगा होगा। तो चलिए देखते हैं आज की अगली टिप्स।
हमारी यार आज की जो अगली टिप्स है वो है दूध से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स ये देखिए दूध जो है उबल रहा है, अभी कभी भी जो है तेज करेंगे आँच पे तो ये बाहर आने लगेगा। तो दूध जो होता है दोस्तों, हमें सिर्फ इसे उबलना इस तरीके से ऊपर आने से पक नहीं जाता है दूध, इसे हमें थोड़ी देर के लिए पकाना पड़ता है। तो अगर इस तरीके से रखेंगे तो ये दूध है जो नीचे गिरेगा। इस यहाँ पे जो आप है एक ट्रिक आप आजमा सकते हो। दूध में जो है इस तरीके से उबलने टाइम आप क्या कीजिए, इस तरीके से जो है एक कप डाल दीजिए। सिरामिक क्या होना चाहिए, देखिए अब कप जो है बिल्कुल साफ़ सुथरा होना चाहिए ताकि ये जो है हमारे खाने को गंदा ना करे। तो इस तरीके से आप एक कप डाल देंगे तो इसकी वजह से क्या होगा दोस्तों, ये देखिए मैं आपको डाल के दिखाती हूँ। ये देखिए जैसे ही आप इसमें दूध में डालेंगे तो ये जो दूध है जो पूरा तरीके से बैठ जाएगा और हमारा दूध जो है ऊपर बिल्कुल नहीं आएगा और ये आराम से ये खौलते रहेगा पाँच मिनट के लिए। तो आप कितना भी तेज़ कर लीजिए आप इसका फ्लेम, दूध जो है अपने आप खौलते रहेगी और लेकिन ये बाहर नहीं आएगी। तो है ना ये कमाल का आइडिया, आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना। आई होप कि ये टिप्स एंड tricks आपको अच्छा लगा होगा, यूजफुल लगा होगा।
फ्रेंड्स मेरी आज की जो अगली टिप्स है वो है इस तरीके से इयरिंग से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स अक्सर क्या होता है, हम लोग तो इस तरीके के बड़े बड़े इयरिंग जो होते हैं और भारी भी होते हैं, इसे हमें पहनना तो अच्छा लगता है पार्टी फंक्शन में, बट इससे होता है क्या है कि इससे जो भारी की वजह से और कोई इसकी जो क्वालिटी की वजह से क्या होता है, हमारे कानों में एलर्जी हो जाती है, खुजली वगैरह होने लगता है और कुछ ही टाइम में देखते हैं कि हमें बहुत ही ज़्यादा परेशानी, इरिटेटिंग सा लगने लगता है। तो आप इसे पहनने से पहले एक चीज़ कर लीजिए, आपको बहुत ही अच्छा राहत मिलेगा, बहुत ही अच्छा सा यूजफुल सा टिप्स एंड tricks हो जाएगा आपके साथ।
फिर इस तरह के आप जब भी इयरिंग वगैरह पहनते हो, वेयर करते हो, तो आपको क्या करना है, इसे क्या करना है, इस तरीके से जो है इसके जो कील होते हैं आप इसे इसमें डिप कर लीजिए, दो तीन बार इस तरीके से कर लीजिए। एंड then इसके बाद आप अपने कानों में पहनेंगे तो देखिएगा कि आपके कान जो है बिल्कुल भी एलर्जी, खुजली कुछ नहीं लगेगा, बहुत ही अच्छे से आपको एक राहत सी मिलेगी, एलर्जी तो बिल्कुल नहीं होगी, खुजली वगैरह। तो ये टिप्स एंड tricks आप लोग ज़रूर आजमा के देखना। I hope कि टिप्स आप लोग को अच्छा लगा होगा, यूजफुल लगा होगा, बड़े ही काम के हैं, आप लोग ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो आप खुद पहनने से पहले आप इसे लहसुन को पहना दीजिए, तो फिर देखिए कि आपका काम जो है कितना इजी हो जाएगा। तो I hope कि टिप्स आपको अच्छा लगा होगा।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आज के सारे टिप्स एंड tricks आपको बहुत यूजफुल लगे होंगे, बड़े ही कारगर लगे होंगे। तो फिर फ्रेंड्स वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो ज्वाइन कर लीजिएगा। अच्छे ऐसे ही अच्छे अच्छे टिप्स एंड tricks मैं लाती रहती हूँ। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखना। Thanks for watching.